जार्खन के राजपाल, श्री संतोष गंगवार जी, केमिनेट में मेरे सहयोगी, सिवराज सी चवान जी, अनपुना देवी जी, संजय सेड़ जी, साउसत, विद्यूत महतो जी, राज्य सरकार के मंत्री, इर्फान अंसारी जी, जार्खन भाजपा के द्यक्ष, बाबुलाल मरांडी जी, औल जार्खन स्टूडेंट्स उनियन के द्यक्ष, सुदेश महतो जी, विधायगान, अन्य महानुभाव, भाईव और वहनों, मैं बाबा बैदनाथ और बाबा बासुचिनाथ के चरणों में प्रणाम करता हूँ, मैं भगवान विर्षा मुन्डा की वीर भुमी को भी नमन करता हूँ, आज बहुत ही मंगल दीन है, इस समय जारखंड में प्रकूती पूजा के पर्व कर्मा की उमंग है, आज सुबए जब मैं राची एरपोर्ट पर पहुंचा, तो एक बहन ने कर्मा पर्व के प्रतीक इस जावा से मेरा स्वागत किया, इस पर्व में बहने अपने भाई की कुशलता की कामना करती है, मैं जारखंड के लोगों को कर्मा पर्व की बधाई देता हूँ, आज इस शुबदीन जारखंड को विकास का नया आशिरवाद मिला है, छे नई बंदे भारट ट्रेने, साड़े छे सो करोर से जाजा की रेलवेब परियोजनाएं, कनेक्टिविटी और यात्रा सुवीदाओं का विस्तार, और इस सब के साथ साथ, जारखंड के हजारों लोगों को, पी-एम आवास योजना के तहत, अपना पक्का घर, मैं जारखंड की जनता जनारदन को, इन सभी विकास कारियों के लिए बधाई देता हूँ, इन बंदे भारट ट्रेनों से, जो और राज्ये से भी जूड रही हैं, मैं उन सभी को भी बधाई देता हूँ, साथ क्यों, एक समय था जब आधुनिक स्विधाएं, आधुनिक विकास, देश की केवल कुछ शहरों तक सिमीत रहता था, जारजगर्म जैसे राज्ये आधुनिक इंफ्रासेक्टर और विकास के मामले में पीछे छूट गए थे, लेकिन सबका साथ, सबका विकास के मंत्र ने देश की सोच और प्रात्विक्ता ओंको बदल दिया है। अब देश की प्रात्विक्ता देश का आधिवासी है, अब देश की प्रात्विक्ता देश का दलीत, बंचीत, पिछला सवाज है, अब देश की प्रात्विक्ता महिलाएं हैं, युवा हैं, किसान हैं, इसलिए आज दूसरे राज्यों की तरह ही जारखन को बंदे भारत जैस से हाइट पूर चला जाता है अभी कुछी दिन पहले मैंने उत्तर और दक्षिन के राज्यों के लिए तीन नई वंदे भारत एसप्रेस कोहरी जंडी दिकाएती और अज टातना अगर से नोजज़ा ऊरिछा के ब्रह्मपूर, राउर केला से टाटना अगर होते हुए हावड़ा, बागलपूर से दुमक होते हावड़ा, देवगर से गया होते हुए वारान स्ी और गया से कोडर्मा, पारतना दनबाद होते विए हावड़ा के लिए वंदे भारत एक्सपरेट की शेवा शुरू हुई है और अभी जम मंच पे आवास वित्राम का कारकम चल रहा था उसी समय मैंने जंडी दिखा करके इन सभी वंदे भारत ट्रेनों को विजाई भी दे दी और वो अपने गंतविस्तान पर चल पड़ी है पुर्वी भारत ने रेल कनेक्टिविटी की विस्तार से इस पूरे छेत्र के अर्थरव्यवगस्ता को मजबूती मिलेगी इन ट्रेनों से कारवबारियों को उचात्रों को लाब होगा इससे यहां आर्थिक और सांस्तुरत गतिविद्या भी तेज होगी आप सभी जानते हैं आदेश और दुनिया से लाखों के संख्या में स्रद्दालू काशी आते हैं काशी से देवगर के लिए बंदे भारत ट्रेनों की सुविदा होगी तो उनमें से बड़ी संख्या में लोग बाबा वैदिनात के भी दर्शन करने जाएंगे इससे यहाँ परियाटन को बढ़ावा मिलेगा टाटा नगर तो देश का इतना बड़ा उद्धोगी केंद्र है याता आयात के अच्छी सुविदा यहाँ के उद्धोगी विकास को और घटी देगी परेटां और उद्योगों को बढ़ावा मिलने से जारखन की विवाओं के लिए रोजगार के आउसर भी बढ़े है साचो तेज विकास के लिए आधुने ग्रेरी इंफ्रासेक्चर उतना ही जरूरी है इसलिए आज यहां कई नए प्रोजेस पर शुरू किये गए है मदुपूर बाइपास लाइन के आधार चला रखी गई है इसके तैयार होने के बाद हावडा दिल्ली मुखे लाइन पर ट्रेडों को रोकनी की ज़ूरत नहीं होगी बाइपास लाइन सुरू होने से गिरिडी और जसीडी के बीच याता की भी कभी समय कम हो जाएगा कुर्फुरा से कनारवा तक रेल लाइन का दोरी करान होने से जारखन में रेल कनेक्टिविटी और मजबूत हुई है इस सेक्षन से दोरी करान का काम पुरा होने सब स्टील और दोग से जूरे माल की डुहार डुलाई और आसान हो जाएगी साथियों जारखन के विकास के लिए केंदर सरकाने राज में निवेश भी बढ़ाया आया और काम की गति भी तेज की गई है इस साल जारखन में रेल इंफरसेक्टिव के विकास के लिए साथ हजार करोड प्य से जादा का बजेट जिया गया अगर हमें इसके तुलना दस साल पहले मिलने वाले बजेट से करें तो इस सोला गुना ज्यादा है रेल बजेट बढ़ने का असार आप लोग देख रहे हैं आज राज में नई रेल लाइन्स विजाने उनके दोरीकान करने और स्टेशन उप रादुनिक स्विज़ाय बढ़ाने का काम तेजी से हो रहा है आज जारखन भी उन राज्यों में शामिल हो गया है जहा रेल्वे कने लैट वर्क का सो प्रतिसल इलेक्रिफिकेशन हो चुका है अमरिज भारत स्टेशन योजना के तहए जारखन के प्रतास एधिक रेलवे स्टेशनों का भी कालप किये जा रहा है साथ यो आज यहां जारखन के हजारों लाभारत्यों का पक्का घर बना रेके लिए पहली किस्त जारी की गई है पी-म आवास योजना के तहद हजारों लोगों को पक्का घर मिल भी बनदगर बना कर दिया गया है हमें याद रखना है जब एक पड़िवार को अपना घर मिलता है तो उसका आत्मसमान बढ़ जाता है वो अपना वर्तमान सुदार्रे के साथ भी बहतर भविश के बारे में सोचने लगता है उसे लगता है कि कुछ भी संकट हो तो भी उसके पास एक अपना घर तो रहे गई और इसे जार्खन के लोगों को सिर्फ पके गड़ी नहीं मिल रहे पीए मावास योजना से गावों को और शहरों में बड़ी संक्या में रोजगार के अवसर भी तयार हो रहे साथ क्यों 2014 के बाद से देश के गरीब दरीद वंचित और आजिवासी परिवारों को ससक्त बनाने के लिए कई बड़े कदम उठाए गए जार्खन समय देश भर के आजिवासी भाई बहनों के लिए पीएम जन्मन योजना चलाई जा रही है इस योजना के वादम से जन्जातियों तक पहुंचने की कोशिस हो रही है जो बहुत पीछे है ऐसे परिवारों को घर, सड़क, बिड़ली, पानी और सिक्षा देने के लिए अधिकारी खुद उन तक पहुंचते है ये प्रयास विश्चित जार्खन के हमारे संकल्पों का हिस्सा है मुझे विश्वास है आप सब के आशिरवात से इसंकल्प जुरू पूरे होंगे हम जार्खन के सपनों को साकार करेंगे इस कार्खन के बाद मैं एक और विशाल जन सबाबे भी जा रहा हूं पाट-दस मिनिट में ही मैं वहां पहुंच जाऊंगा वहां बहुत जार्खन वास्यों की छमा भी मांगता हूं क्योंकि मैं राच्ची तो पहुंच गया लेकिन प्रकुर्ते ने मेरा साथ नहीं दिया और इसलिए यहां से हेलिकॉप्टर निकल नहीं पा रहा है वहां पहुत नहीं पा रहा है और इसके करना मैं वीडियो कांफरंसे इन सारे कारकमों का आज उद्गाड़न और लोकार्पन कर रहा हूं और अभी सार्वजेनिक सभा में भी मैं सबसे वीडियो कांफरेंस से जी भरकर के बहुत सी बाते करने वाला हूं मैं फिर एक बार आप सभी आएं इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं नमस्कार